नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके हमारे YouTube channel rock star education में। मैं हूं राज। अगर आपने bihar post matric scholarship के फॉर्म को भरा था और अगर आपका किसी कारणवश रिजेक्ट हो गया है या फिर Defective हो गया है और आप सुधार नहीं कर पा रहे हैं तो कैसे सुधार कर पाएंगे, हम उसके विषय में आपको इस Video में संपूर्ण जानकारी देंगे। संपूर्ण जानकारी देने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं, चैनल को लाल बटन दबाकर Subscribe कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए इस तरह की इन्फॉर्मेटिव Video पाने के लिए या फिर देखने के लिए। हम जो है यहाँ पे पोस्ट मैट्रिक से रिलेटेड जो है अच्छे से अच्छे अपडेट लेकर आते हैं और कोशिश करते हैं कि आप लोग को हमारे माध्यम से हेल्प हो। यहाँ पे देख सकते हैं एक लड़का है जिसका कि जो है यहाँ पे फिलहाल जो है फिजिकल कमिटी जो है स्टेटस में Defective दिखा रहा है और रिमार्क में कुछ भी नहीं है। साथ में इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन स्टेटस में क्या है कि पेंडिंग है और लिखा हुआ ब्रैकेट में Defected by physical committee, remark में यहाँ भी ब्लैंक है। ऐसे केस में क्या है, अगर आप अगर आपका ऐसा है तो होता क्या है कि आप जो है अपने से सुधार नहीं कर सकते हैं। इसका एक मेन कारण यह है कि देखिए फिजिकल कमिटी जो है इसको Defective की और इसको जो है रिवर्स डाल दिया है, कहाँ पे ये डाल दिया इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन में। हालांकि इसके चेक करने के लिए सबसे पहले इसको करते क्या है, हम लोग देखते हैं कि आखिर जो है इसके आवेदन में कहाँ गलती कहाँ कहाँ है। हम आएंगे अपलोड इंस्टीट्यूट डॉक्यूमेंट्स पर, इस पर क्लिक करेंगे। करने के बाद आपको जो है यहाँ पे देखिए लिखा रहा है एप्लीकेशन is already finalise, यानी कुल मिला के ये है कि यहाँ से आप कोई भी डॉक्यूमेंट को अगर आपका गलती है तो इसको आप सुधार भी नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे केस में आप सुधार कैसे करेंगे, सिंपली एक बात तो आप क्लियर समझ लीजिए कि अगर आपका यहाँ पे और ऑलरेडी जो है फाइनलाइज बता रहा है तो ऐसे केस में क्या है कि आप इसको जो है अपडेट खुद से नहीं कर सकते हैं। बहुत केस में क्या है कि अगर Defective या रिजेक्ट किया जाता है तो आप उसको एडिट कर कर जो है फिर से फाइनलाइज कर सकते हैं और अपने आवेदन को जो है वेरिफिकेशन के लिए भेज सकते हैं। लेकिन अभी क्या है इस केस में क्या है कि अगर आपका पेंडिंग Defective कर दिया गया है और अगर आपका ऑलरेडी फाइनलाइज बता रहा है कुछ इस प्रकार से, तो क्या होता है ऐसे केस में कि आप जो है आप अपने से सुधार नहीं कर सकते हैं। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है application is already finalise, okay button पर क्लिक करेंगे। करने के बाद आप आ जाइएगा यहाँ। अब यहाँ पे आप बारी बारी से जो है इसका डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। हमने चेक किया, कहीं ना कहीं इसका सब कुछ सही पाया गया और अभी भी देखने को मिल रहा है कि इसका जो है आवेदन को रिजेक्ट कर दिया गया है। ऐसे केस में क्या है कि आप तो यहाँ से अपने डॉक्यूमेंट को अगर आपका गलती होता है तो अपडेट तो कर नहीं सकते हैं। वैसे केस में कुछ नहीं करना है, आपको क्या करना है आइए हम बताते हैं। लेकिन बताने से पहले अगर आप हमारे Video को देख रहे हैं तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल पर पहली मर्तबा है चैनल को लाल बटन दबाकर Subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव Video आपको हमारे माध्यम से रोजाना कुछ ना कुछ मिलता रहेगा। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो जो Defective कर दिया गया है तो यहाँ पे इसको रिवर्स यानी कि या इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन जो है इसको कर दिया था कुछ इस प्रकार से, जो अप्रूवल दिख रहा है ऐसे कर दिया गया होगा। उसके बाद यहाँ से फिजिकल कमिटी जो है इसको इन्होंने इस लड़के ने बार बार रिसबमिट किया होगा Defective करने के बाद, इसी कारण से इसको जो है रिवर्स कर दिया गया है जो है इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन के लिए। अब ऐसे केस में क्या है कि अब तो आपके पास यहाँ ऑप्शन बचता नहीं है खुद से अपडेट करने का या फिर फाइनलाइज करने का, तो इसको क्या करना है, आपको आपको संपर्क करना है या फिर कांटेक्ट करना है आपके अपने नोडल ऑफिसर से। नोडल ऑफिसर आपके कॉलेज आपके इंस्टीट्यूट में होंगे, उनसे मिलेंगे जाकर। हालांकि उसका डिटेल्स जो है यहाँ पे देखने को मिलता है, जहाँ पे आपका एकेडमिक ईयर, कॉलेज का नाम, साथ में नोडल ऑफिसर का नाम, नंबर रहता है और जो है उसका ईमेल आईडी।
साथ में आप कौन से कोर्स कर रहे हैं वो यहाँ पे लिखा रहता है। तो आप जो है फ़ोन के माध्यम से अगर आप कांटेक्ट करते हैं तो उनसे बोलिए कि सर मेरा जो है पेंडिंग Defective दिखा रहा है बाय फिजिकल कमेटी, जरा सा देख लीजिए मैंने सबको डॉक्यूमेंट सही किया है। अगर कोई भी तरह का दिक्कत आता है तो जो आपके जो नोडल ऑफिसर होंगे वो देख लेंगे अपने स्तर से और उसको वेरीफाई करके फिर से जो है फिजिकल कमेटी स्टेटस के लिए वेरिफिकेशन के लिए भेज देंगे। लेकिन अभी बात यहाँ पे ये आती है कि अगर ये ऑनलाइन नहीं सुनते हैं या फिर नहीं उठाते हैं कॉल तो क्या करना है। आपको कॉलेज जाना है, अपने इंस्टीट्यूट जाना है, वहाँ जाके आपके जो नोडल ऑफिसर हैं, आपको तो नाम और नंबर पता ही है, वहाँ जाके आपको खोजना है कि इस नाम के लोग कौन है या फिर ये नोडल ऑफिसर कौन है। अगर वो मिल जाते हैं तो उनको आप हम्बली रिक्वेस्ट कीजिए और निवेदन कीजिए कि सर हमारा आवेदन जो है फिजिकल कमेटी स्टेटस के स्टेटस जो है वहाँ पे Defective कर दिया गया है और हमारे पास अब कोई भी ऑप्शन नहीं है उसको जो है फिर से वेरिफिकेशन में डालने का। तो सर आप एक ही ऑप्शन बचता है आपके पास है। अब ऐसे केस में क्या है, उनको आप कन्विंस करेंगे, अगर वो मान जाते हैं तो उनको बताएंगे अपना प्रॉब्लम कि आपको किस कारण से किया गया है। अब रही बात आपको कारण भी नहीं पता तो सर को बोलेंगे कि सर आप मुझे ज़रा बता दीजिए कि किस कारण से मुझे ये बार बार Defective किया जा रहा है, क्योंकि आपने आवेदन तो सही ज़्यादा, अगर उनके स्तर से कोई भी चीज़ अपडेट होना होगा तो वो खुद कर देंगे आपको कि हाँ ये आवेदन चेंज, ये चीज़ जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया ये कहीं ना कहीं गलत है या फिर सही है। अगर वो उनके स्तर से सब डॉक्यूमेंट सही होगा तो उसको जो है वो वेरीफाई कर देंगे। ऐसे केस में क्या है, अगर आपका Defective शो कर रहा है, रिमार्क में कुछ नहीं है और आप जब आवेदन करने जा रहे हैं या फिर अपडेट करने जा रहे हैं किसी भी डॉक्यूमेंट को और लिखा हुआ आ रहा है एप्लीकेशन is already finalise, ऐसे केस में क्या है कि ये चीज़ आप आपके कॉलेज आपके इंस्टीट्यूट से ही होगा। तो ये जाके देखिए, क्योंकि देखिए इंस्टीट्यूशन वेरिफिकेशन में क्या है कि पेंडिंग लिखा हुआ है, अब इसको फिर से अप्रूवल होना होगा इस प्रकार से, ये वेरीफाई होगा तब जाके फिजिकल कमेटी टीम के पास जाके पेंडिंग होगा। तो ऐसे केस में क्या है कि अपने कॉलेज अपने इंस्टीट्यूट के जो है हेड हेड सर हैं उनसे मिलिए, उनको रिक्वेस्ट कीजिए, या फिर आपके जो नोडल ऑफिसर है उनको मिलकर उनको बताइए अपना प्रॉब्लम को। अगर आपके प्रॉब्लम को वो समझ पाते हैं, अगर आप समझा पाते हैं सही तरीके से, तो कहीं ना कहीं आपका ये आवेदन जो है अच्छे तरीके से वेरीफाई हो जाएगा। तो ये था एक तो जो बेसिक प्रॉब्लम की मैंने समझा दिया क्या कैसे करना है। रही बात कि अगर आपको अपने से ऑप्शन मिल जाता है खुद से यहाँ से अपडेट करने के लिए, तो इसके रिगार्डिंग हमारा हमारे चैनल पे Video अपलोड है कैसे Defective फॉर्म को या Rejected फॉर्म को कैसे सही करना है, इसके रिगार्डिंग हमने हाल में ही Video डाला है, हमारे चैनल पर जाके आप देख लीजिएगा कि Defective फॉर्म को सुधार खुद से कैसे करें। अदरवाइज जिन लोग जो लोग खुद से सुधार नहीं कर पा रहे हैं उन लोग को घबराने की जरूरत नहीं है, आपका आवेदन जो है वेरीफाई हो जाएगा। उसके लिए आपको नोडल ऑफिसर के पास जाना होगा, रिक्वेस्ट करना होगा, अपनी बातों को रखना होगा उनके पास। वो अगर समझ पाते हैं तो कहीं ना कहीं आपका आवेदन को जल्द से जल्द वेरीफाई कर दिया जाएगा। उम्मीद करते हैं हमारे द्वारा बताया गया अपडेट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव Video के लिए बने रहिएगा। मिलते हैं अगली Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।